Aurangabad के शिक्षा विभाग की पोल एक वायरल वीडियो ने खोलकर रख दी है, क्योंकि अब के के पाठक का खौफ शिक्षकों के अंदर नहीं रह गया है। के के पाठक के हटने के बाद शिक्षा विभाग की कमान एस सिद्धार्थ को बिहार सरकार के द्वारा सौंप दी गई है, जिसके कारण शिक्षकों में अब के के पाठक का खौफ खत्म हो गया और एक बार फिर से बिहार की शिक्षा व्यवस्था अपनी पुरानी लय में लौटती नजर आने लगी है, जिसका जीता जागता उदाहरण ये वायरल वीडियो है। वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह विद्यालय के प्रधानाध्यापक अपनी टेबल पर पैर रखकर नींद फरमा रहे हैं। हालांकि ये वायरल वीडियो कब का है, पंजाब केसरी टीवी इसकी पुष्टि नहीं करता। बताया जा रहा है कि ये वीडियो Aurangabad जिले के मदनपुर प्रखंड के परसडीह गांव स्थित राजकीय मध्य विद्यालय से जुड़ा हुआ है, जहां के प्रधानाध्यापक जावेद खान अपने ऑफिस में कुर्सी पर बैठकर दोनों पैर को टेबल पर रख पंखे की हवा के साथ खर्राटेदार नींद लेते नजर आ रहे हैं, जबकि उनकी दूसरी तस्वीर किसी क्लासरूम की है, जहां वो कुर्सी पर बैठकर और एक दूसरी कुर्सी पर पैर रखकर नींद फरमा रहे हैं। सरकारी विद्यालयों में शिक्षकों की बहाली बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए होती है, लेकिन शिक्षक पढ़ाने की बजाय क्लासरूम और ऑफिस में नींद फरमाते नजर आ रहे हैं। जहां एक और शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव कभी झुग्गी झोपड़ियों में तो कभी ट्रेन में चढ़कर छात्र छात्राओं से पूछताछ कर शिक्षा विभाग को सुधारने में लगे हुए हैं, लेकिन के के पाठक के हट जाने के बाद शिक्षक अपने विभाग के द्वारा जारी निर्देशों की खुलेआम धज्जियां उड़ा रहे हैं। वहीं इस संबंध में जब प्रधान अध्यापक जावेद खान ने बताया कि हम इस पर कुछ नहीं कहेंगे, आप मेरा वीडियो वायरल कीजिए, अब हमें कोई दिक्कत नहीं है। वहीं जब इस संबंध में मध्याह्न भोजन के डीपीओ सह प्रभारी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी रवि कुमार रोशन ने बताया कि वीडियो मिला है, जांच करवाई जा रही है। जांच के उपरांत दोषी पाए जाने वाले शिक्षक पर कार्रवाई की जाएगी। अब ये देखना लाजमी होगा कि क्या के के पाठक के द्वारा बिहार की शिक्षा व्यवस्था को सुधारने को लेकर जो लकीरें खींची गई थी वो बरकरार रह पाती हैं या एक बार फिर बिहार की शिक्षा व्यवस्था वही पुराने अंदाज में लौट जाती है। अब तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Aurangabad से मिथिलेश कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।